नमस्कार, BCN NEWS की खास मुलाकात में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम कुछ अलग ऐसे कपल से मिलने वाले हैं। हमें पता है कि अभी फ़िलहाल तो शादियों का सीज़न चल रहा है और शादियों की चर्चा रहती है क्योंकि आजकल की जो शादियाँ हैं वो बहुत अलग तरीके से मनाई जाती है। कहीं ब्राइडल की एंट्री को लेकर तो कहीं और भी कई चीज़ों को लेकर जो है शादियाँ जो होती है वो चर्चे में रहती है। और ऐसी ही शादी फ़िलहाल nagpur में एक शादी होने जाने वाली है और वो शादी फ़िलहाल बहुत ही चर्चे में है। हम उनसे मिलेंगे। मुझे लगता है आपको अभी तक अंदाज़ा आ, आ गया होगा कि मैं आपको आज किससे मिलना मिलाने वाली हूँ। हमारे साथ है डॉक्टर सुरभि मित्रा और पारोमिता जी, जो कि ये पेशे से डॉक्टर है और पारोमिता एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब पे है। क्या बताओगे मैम, सबसे पहले मेरा एक क्वेश्चन है कि कैसे आपकी मुलाकात हुई है और ये रिंग सेरेमनी तक का सफ़र कैसा रहा? मतलब बहुत ही हटके कपल है आपका।
हाँ, तो मैं ये बताऊँगी क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छा लगता है बताना सबको को। हाँ, तो डिस्क्लेमर ये है कि मैं कलकत्ता से हूँ, मुझे अच्छी हिंदी नहीं आती, सो प्लीज़ माफ़ी।
बिल्कुल।
Okay, starting from the point, Kolkata से पहली मुलाकात, uh, एक मेंटल हेल्थ कॉन्फ्रेंस थी, वहाँ पे ये स्पीकर थे और मैं ऑडियंस में थी। आफ्टर दैट उसके बाद मुझे बहुत अच्छा लगा, uh, इतनी अच्छी एक इंफॉर्मेटिव सेशन थी, बहुत अच्छा बोलती भी है, तो मैंने बोला कि मैं इसके बारे में और थोड़ा सा बात करनी चा-, करना चाहती हूँ, तो, अ, कैसे बात करें, क्योंकि वो तो nagpur लौट के जाने वाली है। तो उन्होंने फटाक से मुझे इंस्टाग्राम हैंडल दे दिया। इंस्टाग्राम हैंडल देने के बाद मैंने, अ, उनको टेक्स्ट की, फिर बातें शुरू हुई और एक हफ्ते बाद मैंने बोल दिया क्योंकि, अ, कि मुझे ना इंस्टाग्राम उतनी चलती नहीं है, मैं इतना सोशल भी नहीं हूँ, व्हाट्सएप नंबर मिलना, मिलना ज़रूरी है अभी, अ, क्योंकि <laughs> ये झूठ थी।
ये बात सही है, ये सच में इंस्टाग्राम
<laughs>
मतलब उसने मुझे एक्सक्यूज़ ये दिया कि इंस्टाग्राम यूज़ नहीं करती ज़्यादा, लेकिन वो करती थी, तो वो एक बस नंबर मिलाने का ये था।
नहीं करती हूँ। हाँ, फिर व्हाट्सएप पे टेक्सटिंग, फिर कॉलिंग, फिर वीडियो कॉलिंग, फिर, अ, एकदम से बातें होती थी, लाइक्स डिसलाइक्स वाइब्स मैच सब कुछ होता था। और सुबह से शाम तक क्या कर रही हो होता है ना एवरी अदर कपल।
हम्म। बिल्कुल, हाँ।
हाँ, तो उसके बाद एकदम से क्या हो गया, छः सात दिनों के लिए इनका फ़ोन बंद हो चुकी थी। और, अ, एक चीज़ होता है कि वो तुम जब एक इंसान से रोज़ बातें करते हो, अचानक से वो बंद हो जाती है, तो यू फील इनकम्प्लीट समवेयर, कुछ, कुछ तो कमी है, ठीक है। फिर, अ, मैंने, अ, फिर इनका रिप्लाई आया कि यहाँ एक दोस्त का एक्सीडेंट हो गया है और मेरा फ़ोन ख़राब हो गया था, इसलिए मैं कांटेक्ट नहीं कर पाई। तो मैंने बोला अच्छा ठीक है। तो फिर मैंने बोला कि आप जिंदा हो कि नहीं ये बता दो मुझे पहले, <laughs> वो दैट इज मोर कंसर्निंग। <laughs> फिर उन्होंने बोला हाँ सब कुछ ठीक है। उसके बाद ही मुझे रियलाइज हुई कि, अ, इस, this is not liking, this is more than that. तो मैंने उन्हें बताया कि हाँ अब ये लाइक तो बिल्कुल नहीं है, ये तो लव ही है। एंड देन ये एक ट्रिप था करके which actually extended to this commitment ceremony. Trip ये, ये गोवा में था, uh, जहाँ पे इनके दोस्त और मेरे दोस्त आने वाले थे।
हम्म, हम्म।
और वहाँ जाने, जाने के बाद एक्चुअली मैंने टेक्सटिंग में ही उनको पूछा था कि अगर मैं सबके सामने तुम्हें ओपनली प्रपोज करूँ तो तुम क्या रिजेक्ट करोगे?
हम्म।
तो उन्होंने बोला था क्यों करूँगी। तो I got my answer instantly.
हाँ,
वो ही ट्रिप एक्चुअली ग्रेजुअली इतना बड़ा होके गया कि that became this commitment ceremony which is engagement, जो हम नहीं बोल सकते engagement just because of the legal hassles.
जी।
क्योंकि फिर फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स सब लोगों ने ऐसा अल्टीमेटली बोला कि आ, ये प्रपोजल वगैरह बीच पे सिर्फ चार लोगों को
हम्म।
हम्म, हम्म, हम्म,
पाँच दस लोगों को मिला के क्यों करना है, हम सब तो आ रहे हैं, मतलब ऑलमोस्ट 150-200 friends attended that this ceremony.
हाँ।
So they were like कि प्रॉपर सेरेमनी ही क्यों नहीं कर डालते,
okay.
<laughs>
तो फिर वो प्लान चेंज होकर ये हो गया।
हाँ।
अच्छा, मतलब फैमिली वालों का भी बहुत अच्छा सपोर्ट आप दोनों को मिला है।
हाँ।
फैमिली वालों का भी तुम बता सकते हो लाइक कि ये कैसे आई, कितनी बार,
हाँ, एक्चुअली, अ, जब मैं इनसे मिली तो ये अपने पहले मदर से बोली कि I really like this person, तो उसकी मदर ने बोला नाम क्या है, तो बोला पारोमिता, ठीक है।
हम्म। <laughs>
फिर उनकी मॉम ने पूछा कि सरनेम क्या है, वो उन्होंने बोला मुखर्जी।
अच्छा।
अच्छा ब्राह्मण है तो फिर ठीक है। <laughs> तो फिर मतलब पहले तो ये एलजीबीटी क्यू कम्युनिटी, उसमें भी कास्ट है, मतलब कितना फिल्टर करना है।
मतलब कास्ट है वही बिल्ट बिल्कुल बिल्कुल, मतलब पहले तो लव मैरिज होती थी, वहाँ भी कास्ट के रीजन के व- कारण जो है बहुत
जबकि मेरे खुद
हाँ,
मैरिज नहीं हो।
के पेरेंट्स की intercaste marriage, intercaste love
हाँ।
okay ओके।
marriage है।
बट देन, uh, आई केम, मैं एक्चुअली ये मुझे पिकअप करने वाली थी, but he, she was not there, तो her friends picked me up from the airport.
मतलब उन्होंने वॉलंटियर किया कि हम, हम खुद जाके उसको पिक करेंगे, तू बिजी है तो तू जा।
हाँ, हाँ, but she was on the call, she was on the call entirely, मतलब पूरा, म, जब तक मैं एयरपोर्ट में थी तब से लेके घर तक जाने का पूरा टाइम कॉल पे थी, ये चाहिए वो चाहिए, अ, ये अरेंजमेंट्स करने हैं।
हाँ। हम्म।
फिर मैं
फिर मैंने जोमेटो से वहीं से बैठ के ऑर्डर कर दिया जो भी चाहिए था सब कुछ।
ओह, मतलब अ, बहुत ही एक अ, उम, ये होगा, मतलब ऐसा एक्सेप्ट नहीं हुआ होगा कि मतलब हम बताएँगे और घर वाले या हमें फ्रेंड सर्कल हमारा इतना सपोर्ट किया।
हाँ एकदम। हम्म, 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 हम्म,
हाँ।
नहीं नहीं, बहुत एक्सपेक्टेशन एक्सपेक्टेड था
बहुत एक्सपेक्ट, हाँ
था?
क्योंकि हमारे फ्रेंड सर्कल पहले से ही बहुत सपोर्टिव था
एग्जैक्टली, हाँ।
ओ।
और फैमिली को तो मेरे काफ़ी सालों से पता था, तो इसलिए फैमिली ने तुरंत बोला कि अरे उसे मिलने तो बुलाओ, हम तो जाने उसको।
<laughs>
तो ये इसीलिए आई थी उनसे मिलने के लिए। तीन चार बार आई, ऑलमोस्ट पार्टीज हमने साथ में की फैमिली के, हमने दिवाली साथ में मनाई फैमिली ने, फ्रेंड्स ने और इसने, मतलब हम सब।
हम्म,
It was like a family reunion plus with friends.
हम्म, हम्म।
रिंग सेरेमनी जो हुई थी, जिस तरह से आप बता रहे हो, बहुत ही मतलब यहाँ पे जो मुझे लगता है कि बहुत ही आपने मस्ती की होगी, जिस तरह से आप ब- भी बता रहे हो, थोड़ा सा उस बारे में बताइए।
अच्छा, इनिशियली जो हुआ था 29 दिसंबर, मतलब कर्फ्यू के दिन, मतलब शुरू हो चुकी थी कर्फ्यू 28 से, तो, अ, इवेंट मैनेजर जो है समीक्षा रणवीर, उनके इवेंट फ्रेंड्स इवेंट्स ऐसा करके एक, अ,
हम्म, हम्म।
Friends events dot N G P.
dot N G P company, हाँ हाँ, उन लोगों ने बोला कि, अ, अभी नहीं हो सकता है, कर्फ्यू हो चुकी है, 9 बजे के बाद कुछ नहीं हो पाएगा।
हाँ। हम्म।
एकदम से ऐसे कैसे नहीं हो पाएगा, बहुत टेंशन हो चुकी थी मुझे। फिर मैंने देखा कि नहीं, अ,
और ऑब्वियसली कैसे जैसे मेरे मैक्सिमम फ्रेंड्स मेडिकोज है ना, तो
हम्म।
हाँ खत्म करके, बिकॉज
वो लोग अपनी ओपीडी वगैरह ख़त्म करके ही आते हैं, तो पहुंचते ही साढ़े नौ वगैरह बजे के बाद है
बिल्कुल।
हाँ हाँ हाँ
सब लोग। अब नौ बजे अगर कर्फ्यू का, का लगने वाला है तो फिर कैसे करेंगे?
कैसे करेंगे। बट मैंने देखा कि बहुत एक्साइटमेंट है और कुछ भी प्रॉब्लम्स नहीं है, कोई भी हैसल नहीं है, तो चलने दो।
मतलब नॉर्मल जो शादियाँ होती है उसी या एंगेजमेंट होती है उसी तरह की आपकी एंगेजमेंट हुई, घर वाले, फैमिली वाले, फ्रेंड सर्कल उसमें शामिल हुए, मौज हुई, मस्ती हुई, बिल्कुल
बिल्कुल, बहुत ज़्यादा,
सब सब
सब।
सब सब बहुत एक्साइटमेंट
इनफैक्ट हमारे जो फ्रेंड्स अटेंड नहीं कर पाए और जो हमारे ओवरसीज़ के फ्रेंड्स हैं, यूएस
उन लोगों ने भी की।
हम्म, हम्म, हम्म।
के, कनाडा के, Australia, New Zealand and South Africa, ये लोगों ने जूम सॉरी गूगल मीट से अटेंड किया
ये एग्जैक्टली,
ओह।
पूरा का पूरा।
हाँ।
मतलब जिस तरह से, अ, मुझे बताइए कि अभी फ़िलहाल जो है मीडिया वाले भी आपसे मतलब बहुत, अ, इंटरेक्ट हो रहे हैं, आप भी मीडिया में बहुत सारे, तो इस दौरान आपको ऐसे कहीं आपके जो रिलेशंस में आते हैं लोग, उनके द्वारा किसी तरह का मतलब निगेटिव ऐसा कुछ, अ, थॉट आए हैं?
जी। अ, अगर मैं मेरी बात करूँ, अपनी बात तो ये कर लेगी, तो अगर मेरी बात करूँ मैं तो मेरे, अ, एक तो मॉम डैड को तो एज आई सेड सालों से मालूम था एंड, uh, मेडिकोज रहने की वजह से एक्सेप्टेंस था।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मेरी, uh, जो आसपास की सोसाइटी है that is mostly of medicos and friends, uh, मतलब जो मेरे पुराने बचपन के दोस्त हैं, तो बचपन से मुझे जानते हैं, तो बचपन से इतना ज़्यादा प्यार है कि वो उससे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता।
फर्क नहीं पड़ेगा।
मतलब उनके लिए ना तो वो ऐसा शॉकिंग था, ना तो ऐसा कोई मतलब ऐसे आ, पता था ऐसे टाइप का था, ठीक है, कूल एब्सोल्युटली।
हाँ, मतलब हाँ, ऐसे एक कूल।
और मेडिकोज केस में तो हम लोग वैसे भी बहुत ओपनली बात करते हैं सब चीज़ों को लेकर, तो वहाँ पे भी कोई इशू नहीं हुआ।
बिल्कुल।
देन, uh, ऑलरेडी मेरे पेरेंट्स ने काफ़ी सारे अपने खुद के फ्रेंड सर्कल में और अपने रिलेटिव्स में बता दिया था, और बस उनके कुछ क्वेश्चंस थे, जैसे कुछ क्यूरियोसिटी क्वेश्चंस होते हैं ना, बस उसके अलावा ऐसे कुछ नेगेटिव तो मुझे नहीं मिला।
हम्म, हम्म, क्यूरियोसिटी वाले, बिल्कुल।
बस क्यूरियोसिटी वाले क्वेश्चंस थोड़े बहुत मिले कि अच्छा ओके ऐसा वैसा, तो थोड़ा सा हमें भी समझा इसके बारे में, तो ज़्यादातर they wanted to gain knowledge about it.
हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
मतलब गलत तो कुछ, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं
बिल्कुल।
एक्चुअली नेगेटिविज्म कुछ था ही नहीं। मतलब ये सेरेमनी हो जाने के बाद मैंने बहुत सारे लोगों को बताया भी नहीं कि मेरा ये सीन है, ये, ये करना है, हाँ मतलब ये कमिटमेंट सेरेमनी है,
सीन है।
बिल्कुल।
ठीक है। और फिर उन, उनसे भी कॉन्ग्रेचुलेशंस की मैसेज आने लगी, तो आई वाज रियली शॉक्ड कि how did they come to know about it.
क्योंकि ऑलरेडी ट्वेंटी नाइन्थ रात को मतलब सेरेमनी हुई, थर्टीएथ मॉर्निंग तक के फोटोज़ वायरल हो चुके थे सोशल मीडिया पे।
हाँ हाँ,
अच्छा।
और जैसे ये ख़त्म हुआ ना सेरेमनी, तो मुझे मतलब थर्टीएथ के इवनिंग के पाँच या छः बजे तक के मेरे ओनली इंस्टाग्राम पे, मैं तो बाकी तो कुछ बोलूँगी नहीं, बाकी तो मैंने चेक ही नहीं किया अभी तक और मैं रिप्लाई नहीं कर पाई हूँ, I am so sorry, but मैं करूँगी।
तो इंस्टाग्राम पे ही ऑलमोस्ट सिक्स ज़ीरो सिक्स मुझे मैसेजेस थे। तो मुझे लगा खोलने के पहले ओके चलो अभी देखते हैं कि क्या होने वाला है, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी पब्लिक तो हो चुकी है स्टोरी।
क्या हो रहा है? हो चुकी है, बिल्कुल।
तो देखा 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 पूरा स्क्रॉल कर लिया, कहीं पे भी एक भी नेगेटिव ये नहीं था। इनफैक्ट जो लोगों को पता भी नहीं था उन्होंने भी कॉन्ग्रेचुलेशंस बोला,
अरे
हम्म।
और किसी ने भी इनफैक्ट बुरी बात तो छोड़िए, ऐसा पूछा भी नहीं कि ये क्या है, ये कैसे हो
क्या है? हाँ, कैसे हुआ?
ऐसा
हाँ।
गया, क्यों हो गया, कुछ भी।
एग्जैक्टली
तो बहुत प्यार मिला है सबसे।
तो ये बहुत ब-
बहुत प्यार मिला।
ये तो बहुत अच्छी बात है कि मतलब अ, जहाँ इंडियन कम्युनिटी में इस तरह का जो है मैरिज जो है एक्सेप्ट हो रहा है, ये बहुत ही अच्छी बात है आपके लिए।
हम्म।
और आने वाले जो भी समाज है या जो भी आपकी पीढ़ी रहेगी उसके लिए भी। आ, मुझे ये बताइए कि अभी शादी किस तरह से होने वाली है, क्योंकि रिंग सेरेमनी तो हो चुकी है और उसे शादी ना बोलते हुए सिविल यूनियन करके आपने नाम दिया है, मतलब ये कैसा है और इस बारे में बताइए थोड़ा सा, और शादी किस तरह से होने वाली है?
हम्म।
तो लीगैलिटीज़ की वजह से, जैसे कैसा है कि अ, मैं और मेरी फैमिली हम लोग पहले से ही हर चीज़ को लेकर प्रिपेयर्ड रहते हैं कि क्या करना चाहिए।
हम्म।
तो हमने हमारे लॉयर्स को कंसल्ट किया, तो लॉयर्स ने वही बोला कि अ, इसको एंगेजमेंट सेरेमनी के जगह पे अ, आप कमिटमेंट सेरेमनी या कमिटमेंट रिंग सेरेमनी ऐसा करके नाम दीजिए, सो लीगल हैसल्स नहीं होंगे उसमें।
हम्म।
सिमिलरली मैरिज ये वर्ड यूज़ करना या वेडिंग ये वर्ड यूज़ करना मत करिए, क्योंकि अभी लीगल सिस्टम में फ़िलहाल वैसा नहीं है ना, डिक्रिमिनलाइज हो गया है लेकिन वेडिंग्स का वो नहीं हुआ है, तो उसको सिविल यूनियन कह सकते हैं, क्योंकि अल्टीमेटली ब्रिटिश लॉ ही अपना 377 यहाँ था ना, तो ब्रिटिशर्स ने उसको सिविल यूनियन नाम दिया है, तो फिर यहाँ पे ऐसा हो सकता है।
नहीं, अभी वो नहीं हुआ है। हम्म, बिल्कुल। सिविल यूनियन।
तो उस हिसाब से then we went ahead with it. अब जहाँ तक कि शादी की बात है, शादी अगेन नॉट शादी, सिविल यूनियन, तो हम लोग ये करेंगे as a destination civil union. So the plan is to mostly let it happen on the beach because both of us prefer like like beaches, and एक बीच का डेस्टिनेशन यूनियन होना एक अलग ही लेवल का यू नो एक मस्ती रहती है, और उसमें डेफिनेटली सभी कुछ रहेगा, like a big fat Indian wedding types की संगीत, मेहंदी, हल्दी, एवरीथिंग सभी प्रॉपरली।
हल्दी
जैसे एक हेटेरोसेक्सुअल कपल में होता है वैसे ही।
होता है वैसे ही। और अ, जैसे ही अ, आगे मतलब अ, आप अ, जो है अ, किस तरह से आपकी अ, मतलब अ, रोज़ आप साथ में रहते हो, किस तरह का आपका व्यवहार रहता है या किस तरह का आपका डेली का रूटीन है, क्या बताओगे?
हाँ, तो मेरा डेली रूटीन बहुत अलग है क्योंकि मेरी अभी नाइट शिफ्ट चल रही है। नाइट शिफ्ट मतलब इलेवन नाइट इलेवन पी एम को पंच इन और एट ए एम पंच आउट। उसके बाद मैं जिम जा, हाँ, इनका एग्जैक्टली उल्टा है।
और मेरा एग्जैक्टली उल्टा है।
फिर उसके बाद मैं जिम जाती हूँ। अभी तो यहाँ पे हूँ तो नहीं पच पाती, तो but I am going to shift over here, so I will look for a गुड ट्रेनर उसके बाद मैं जिम
हम्म, नहीं।
है ऑलरेडी।
जाती हूँ। <laughs> एक्चुअली है। जिम के जिम से लौटती हूँ इलेवन तक फिर ब्रेकफास्ट फिर आई टेक अ बाथ फिर I go to sleep at one P M and I wake up at six P M फिर उसके बाद मैं बाहर जाती हूँ थोड़ा सा फ्रेंड्स के साथ घूमना वगैरह और फिर घर ले घर लौट के मैं काम करती हूँ।
नहीं तो बेसिकली आपने ये पूछा कि हमारा साथ में क्या रूटीन है।
ओके। हाँ।
जी।
साथ में जो रूटीन है ओके ये तो तुम बताओ।
साथ में
हाँ, तो साथ में ऐसा है कि अभी जैसे मुझे मॉर्निंग में जाना होता है, तो अभी क्योंकि उसकी नाइट शिफ्ट नहीं है तो ये सुबह मेरे से पहले ही उठ जाती है। तो मैं अपना रेडी वेडी मैं हेस्टीली अपना काम करते रहती हूँ ऐसे जल्दी जल्दी में कि अरे हाँ अभी ये करना है, फिर हाँ कपड़े पहनो, ये करो वो करो, रेडी हो।
हाँ पहुंचना है।
तब तक के she already keeps my milk prepared. मेरे मुझे जो टेम्परेचर पे जमता है, जितनी शक्कर जमती है उसके हिसाब से। My tiffin is already packed, गरम वरम करके जो भी रहता है, एक एक ब्रेकफास्ट का टिफ़िन, एक लंच का टिफ़िन, तो ऐसा है। एंड देन अगर मैं उठने में नाटक कर रही हूँ तो देन नहीं उठो उठो जाना है।
मतलब केयर केयरिंग जो है अभी से शुरू हो
हाँ
अब भी उठो अब भी उठना है।
चुकी है।
हाँ, ऐसे करके। और फिर रात में भी सो के नहीं रहो टाइम से, अरे सो जाओ अभी, फिर सुबह उठने को नाटक करोगे, तो ऐसा होता है।
अच्छा।
उसके बाद देन जब मैं हॉस्पिटल में रहती हूँ तभी भी वो बराबर मैसेज करती, खाना खाया क्या, कितने बजे खाया, ऐसे करके।
ओके।
गोलियाँ लिए।
हाँ, गोली ली क्या उसके बाद, उसके बाद देन अरे पंच आउट टाइम हो गया ना तो निकले कि नहीं। <laughs> तो ऐसे करके मतलब बिल्कुल I have to answer like a proper wife की यू नो कि अरे हाँ बाबा हाँ ऐसा ऐसा,
तो अब हाँ। मतलब जो केमिस्ट्री होती है वो यहाँ भी केमिस्ट्री हमें देखने मतलब ही रहती है।
बिल्कुल वैसी ही रहती है। एंड उसका ऐसा रहता है कि उसके बाद भी कि ओके अभी तक, and she like keep she keeps tab of this also कि हाँ अभी इसको पहुंचने में ना मतलब अभी थर्टी फाइव मिनट्स लगने वाले हैं वहाँ से, ठीक है। तो देन अगर उससे थोड़ा लेट हो गया तो अरे कुछ फंस गया क्या कहीं पे, कुछ और एक्स्ट्रा काम, फिर मुझे बताना पड़ता है हाँ एक मीटिंग आ गई <laughs> या कुछ ऐसे हो गया। तो इट्स लाइक दैट,
बिल्कुल आ, तो मतलब हस्बैंड का रोल जो है पारोमिता जी अदा कर रही है ऐसा हम कह सकते हैं।
not at all, not at all.
बिल्कुल भी नहीं। हस्बैंड वर्ड यूज ही नहीं करना है अभी।
In fact इसमें तो अगर आप हस्बैंड लाइक बिहेवियर बोलोगे तो फिर तो वो मेरा हो जाएगा ना, क्योंकि वो सब कुछ कर रही है एज अ वाइफ।
अच्छा। बाय।
लेकिन हम लोग in in this sense it's not at all like a husband wife relationship, it is a wife wife relationship. क्योंकि देखा जाए तो सपोज uh, इससे कुछ मेरे हाथ का खाने की इच्छा है तो मैं कुकिंग करूँगी और उसे खिलाऊंगी, ठीक है।
ओके।
तो again this is like a stereotypical feminine role, तो वो भी स्टीरियोटिपिकल फेमिनाइन रोल ही प्ले करती है, मैं भी फेमिनाइन रोल ही प्ले करती हूँ, बस हम लोग अलग अलग चीज़ों में ये करते हैं।
वेल फैमिली बिल्कुल। मुझे बताइए कुकिंग की बात है कौन अच्छा कुकिंग करता है सबसे मतलब?
शी डेफिनेटली अनडाउटेडली
और ज़्यादा कुकिंग कौन मतलब कौन करता है?
हम दोनों ही एक्चुअली करते हैं साथ में करते हैं।
और अगर मुझे ऐसा है कि आ, मुझे सिर्फ पकाना है और मुझे वो वेजिटेबल्स काटने की इच्छा नहीं है तो मैं इसको बोलती हूँ प्लीज़
तो मैं काट दूंगी।
तो
उतना काट के रख दो, बाकी मैं बना लूँगी।
पारोमिता जी इनके हाथ की कौन सी डिश आपको ज़्यादा पसंद?
चिकन।
और आपको सुरभि जी?
आलू पोस्तो
बंगाली डिश है वो।
बंगाली डिश।
बंगाली डिश है।
बिल्कुल। अ, जहाँ हम देखते हैं कि नॉर्मली जो शादियाँ होती है उसके बाद जो है यू नो मतलब एक अ, परंपरा जो चली आ रही है बच्चे, तो ये रोल कैसा रहेगा आपके इसमें?
ये रोल मतलब both of us would be mothers. इसमें अगेन कोई स्टीरियोटिपिकल मेल रोल नहीं रहेगा कि फादर फादर टाइप का, दोनों भी मदर्स रहेंगे और जो भी वो उस बच्चे के लिए लगता है हम दोनों इक्वली करेंगे।
बिल्कुल। फादर
तो ऐसा कुछ नहीं रहेगा कि कभी मतलब you know जैसे टिपिकल होता है ना कि बच्चे को तैयार माँ करेगी, ड्रॉप फादर करेंगे स्कूल में, तो ऐसा कुछ नहीं है, कभी मैं करूँगी कभी वो करेगी, जैसे जिसको जो जमता है वैसे रहेगा।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल एडजस्ट होगा ये बिल्कुल।
हम्म।
तो उसके लिए हम लोग कोशिश तो करेंगे कि हम लोग अडॉप्शन कर सकें, क्योंकि हमारा बहुत पहले जब डिस्कशन हुआ था एकदम शुरुआत में, तो हम दोनों का यही व्यू था कि बहुत बेसहारा बच्चे ऑलरेडी है इस दुनिया में और उन्हें दे एक्चुअली नीड पेरेंट्स,
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
हम्म।
और हम वो सबसे पहले करना चाहेंगे एडॉप्शन। अगर उसके मतलब लीगल हैसल्स इतने ज़्यादा ना हो तो डेफिनेटली, और होते भी है तो उसको फेस करके हम करना चाहेंगे। उसके बाद सरोगसी का भी एक ऑप्शन रहता है, सरोगसी आप कर सकते हैं।
हाँ।
इनफैक्ट अभी एक अगेन मैं नाम तो किसी के रिवील नहीं कर सकती, और तो अभी एक nagpur के रिनाउंड गे कपल है, मतलब रिनाउंड फैमिली से है, but they are not out to the public, but हमें पता है।
बिल्कुल। हम्म हम्म।
तो uh, उन्होंने they have already gone for surrogacy और उन्हें मिल भी गई है।
हाँ।
तो इनफैक्ट uh, उनकी जो सरोगेट है, she will be giving birth within the next two months. दो महीने में वो दोनों भी
वो
हे
फादर्स बन जाएंगे,
जाएंगे।
कांग्रेचुलेशंस।
दोनों भी फादर्स बन जाएंगे, ठीक है। तो ऐसा है, तो आ, हमारे लिए भी वो एक ऑप्शन है। बट फीमेल्स रहने की वजह से हमारे पास एडिशनल और ऑप्शंस है कि हम खुद भी प्रेग्नेंट हो सकते हैं।
और ऑप्शन है सर, प्रेग्नेंट हो सकता है।
हम्म हम्म।
तो हम लोग इंसेमिनेशन करा सकते हैं, आईवीएफ करा सकते हैं, जिसको इन विट्रो फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। तो बहुत ऑप्शंस है, जो भी जम पाएगा करेंगे, पर बच्चे तो चाहिए।
सूटेबल है बिल्कुल। मुझे एक बताइए कि जैसे नॉर्मली कपल होता है, गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, ये आजकल बहुत कॉमन हुआ है, या शादी अ, मतलब तय होने से पहले एंगेजमेंट होने के बाद जो रहता है वो जो पीरियड रहता है, इस टाइम जिस तरह की अ, मतलब डेट्स होती है, मिलना होता है, उस तरीके का <laughs> बिल्कुल एग्जैक्टली।
हनीमून डेटिंग पीरियड। हाँ,
तो ऐसा आप में कुछ हुआ होगा क्योंकि आप कोलकाता nagpur बहुत लॉन्ग डिस्टेंस था।
हम्म। बहुत बड़ा डिस्टेंस है भाई, 1200 किलोमीटर्स।
<laughs> देखो आपको याद है।
अच्छा, पहली बात तो ये है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं बोलेंगे because we were two girlfriends.
नहीं, हाँ बिल्कुल नहीं, मैं एक, अ, बता रही हूँ।
हाँ, डेफिनेटली।
हाँ।
तो ऐसा होता था जब बहुत कोविड पैंडेमिक सिचुएशंस थे तब तो वीडियो कॉलिंग पे ही था सब कुछ। और ये होता था कि मैं,
इसने मुझे वीडियो कॉलिंग डेट भी के लिए भी बोला था
हाँ, वीडियो कॉलिंग डेट पे हम
ओके।
कि एटलीस्ट वैसा नहीं कर पाते वीडियो कॉलिंग डेट कर
लोग,
डेट करते हैं हाँ।
लेते हैं।
हाँ हाँ, तो ऐसा होता था कि आई मतलब मतलब मैं इनको बोलती थी कि एक लेटर बता दो चलो।
हम्म।
मतलब लेटर क्यों?
हम्म।
उसने कोई भी लेटर बता दिया। तो मैं बोलती थी अच्छा तो ये वाला सिनेमा या वेब सीरीज देखनी है एक साथ। चलो फटाफट अपना ऑर्डर खाना ऑर्डर करो मैं अपनी खाना ऑर्डर करती हूँ फिर एक साथ देखेंगे।
तो ऐसा भी होता था कि जैसे हमारा जो जॉनर है मूवीज़ के चॉइस का सीरीज़ के चॉइस का तो that is same that is thriller suspense mystery हमारा फ़र्स्ट जॉनर है पसंद वाला।
हम्म हम्म। एग्जैक्टली
सेकंड आर लाइक कॉमेडीज जो हमें बहुत पसंद है। और बाकी मतलब फैमिली ड्रामा और वो सब जो है वो एकदम लास्ट में आता है।
लास्ट में।
तो हमारे लिए ये सबसे टॉप मोस्ट था कि या तो कुछ इंटेलेक्चुअल देखेंगे या तो कुछ मिस्ट्री थ्रिलर टाइप का देखेंगे।
हाँ।
तो लेटर मैं बोलती थी, ये नेटफ्लिक्स में जाकर इधर उधर जाकर सर्च मारती थी कि साइकोलॉजिकल थ्रिलर में कौन सा आएगा। <laughs> तो फिर वो डिसाइड होता था कि वो अभी साथ में देखेंगे वीडियो कॉल पे। एंड फ़ूड कभी या तो ऑर्डर करना या तो फिर ऐसा होता था कि वो मुझे बोलती थी कि तुम्हें क्या खाना है। तो वो वो डिश अपने घर पे बना के खुद खाती थी
हाँ।
हाँ।
अच्छा मुझे
और मुझे जो मतलब मैं ऐसे पूछती थी तुझे क्या खाना है? और फिर मैं अपने घर पे बना के वो डिश खाती थी।
वो वो खाते थे।
तो इट वाज लाइक कि हाँ वर्चुअली हम लोग एक दूसरे की डिशेस खा रहे हैं।
खा रहे हैं।
हाँ।
ऐसा था।
और फिर जब नाइट शिफ्ट होती थी मेरी तो मैं इनको कहती थी कि अब अब सोना है। फटाफट वीडियो कॉल में आओ मैं काम करूँगी तुम मुझे देखकर सो जाना।
हाँ। हाँ।
हाँ तो ये ऐसे मतलब वीडियो कॉल ऑन है रखा हुआ है, मैं सो गई हूँ, वो अपना वर्क स्टेशन पे काम कर रही है।
कर रहे हैं। अरे वाह! फिर मिले कितने बार हो आप मतलब?
छः महीना सात महीना बाद आई गेस नहीं?
हाँ।
उतना उतना तो याद नहीं है हाँ।
उतना क्योंकि पैंडेमिक की वजह से ये फ्लाइट्स वगैरह सब बंद थे, जैसे ही खुले वैसे ये आ गई।
फैमिली की वजह से हाँ। सब कुछ बंद है। हाँ।
और तो फिर पहली मुलाकात में ये मेरे पेरेंट्स से भी मिल ली, सबसे मिल ली, फ्रेंड्स मतलब
सब
हाँ एकदम।
मेरे साथ पहली मुलाकात में वो पहले इनफैक्ट उनसे मिली, क्योंकि मैं तो बाहर थी ना।
बाहर।
और ऐसा हुआ था। बट हाँ यहाँ आने के बाद देन फिर हम लोग एक्चुअली इनफैक्ट हम लोग पर्सनल डेट्स पे बहुत कम गए मिलने पे, क्योंकि हमेशा कोई ना कोई फैमिली मेंबर, हमेशा कोई ना कोई फ्रेंड हमेशा साथ में रहते ही थे।
कम गए हैं हाँ।
और ऐसे ही सुरभि पारो सुरभि पारो, हम हम आएँगे हम आएँगे।
और अभी तो सिचुएशन ऐसी हो गई है कि उनके इस इनके दोस्त और इनके रिलेटिव्स और मेंबर्स जो भी है मुझे ज़्यादा प्यार करते हैं।
ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
अच्छा सुरभि की फ़ोन नहीं लग रही है पारू को कॉल करो।
अच्छा हाँ, ये हम मतलब सभी के साथ हो रहा है ऐसा।
हाँ ये होता है। तो इसको इसलिए देख, इसको इसलिए बोलते ज़्यादा प्यार करते हैं। बट एक टिपिकल होता है ना, जैसे कि एक हस्बैंड का फ़ोन नहीं लग रहा वाइफ को कर दो, वैसे ये है कि एक का फ़ोन नहीं लग रहा है तो दूसरे को कर दो।
हाँ, बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल कर हाँ, वो लग रहा तो दूसरे का बराबर। आ, जैसे आपने बताया कि ये जब आए थे फर्स्ट टाइम मिलने तो आप इन्हें लेने नहीं गई थी, लेकिन आपने यहाँ पे तैयारियाँ की होंगी कि फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, कुछ तो अलग हुआ होगा, सरप्राइज होगा या कुछ और, क्या बताओगे इस बारे में?
तो वही था कि जैसे मेरे फ्रेंड्स बहुत वॉलंटरीली कि तू जा अपना काम कर, वो काम ज़रूरी है। और वो काम एक्चुअली दूसरे सिटी में था, मतलब मुझे डेढ़ घंटा था वहाँ से आने जाने में लग रहा था। तो और ऊपर से वहाँ से निकले हम लोग बारह बजे रात के, तो मैं पहुँची डेढ़ बजे ऑलमोस्ट घर, ठीक है। बट उसके बीच में मैंने जैसे जोमेटो वगैरह सब ऑर्डर कर दिया था, उसकी आई आई आस्क्ड हर कि तुमको कुछ बेवरेजेस में चाहिए क्या, फिर उसने कुछ सजेस्ट किया, फिर मैंने अपने हाउस कीपर को बोला कि जाके ये लेकर आ जा, ठीक है।
हम्म
तो सब अब मैनेज हो गया। उसके बाद ऐसा हुआ कि आ, मैं एंटर हुई, ठीक है, डेढ़ बजे, तो ये सामने ही बैठी थी और मेरे फ्रेंड्स भी उसके साथ बैठे थे। और क्या था कि वो जर्नी इतनी लंबी थी और कि आई I wanted to pee, ठीक है, तो वो पहुँचते और मैंने पूरे रास्ते भर आई वाज लाइक नहीं नहीं घर जाकर ही, ठीक है।
हाँ।
तो मैं जैसे ही पहुँची मैंने ऐसे इसकी तरफ देखा and she had this huge smile, उसकी बहुत एकदम इतनी बड़ी स्माइल थी उस शक्ल पे।
हाँ, बिल्कुल। हाँ।
और फिर मैंने उसको देखा, स्माइल किया, बट दरवाजे से बोला I am extremely sorry right now but I have to pee. और सबसे पहले मैं जाकर टॉयलेट गई, उसके बाद फिर मैं वापस आई, then I hugged her, then तब तक वो खाना वाना खा चुकी थी।
तो जो nagpur में आने के बाद जो आपको मिलना था वो, वो मतलब बहुत ही फनी रहा।
बहुत फनी था।
<laughs> हम देखते हैं कि लव मैरिज या जो भी मैरिजेस होती है उसमें कई बार हम देखते हैं कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है, फैमिली वाले हो या फ्रेंड सर्कल से हो, किसी भी तरह की हम देखते हैं कि बहुत सारे प्रॉब्लम्स आती है। और जिस तरह की आपकी जो सिविल इंजीनियरिंग होने जा रही है ये तो हमारे कल्चर के लिए बहुत ही अ, मतलब अनएक्सेप्टेबल है ये बात। तो आप क्या एक संदेश देना चाहोगे, आ, क्या बताना चाहोगे?
एक्चुअली मैं एक जगह आपको करेक्ट करना चाहूँगी। आपने बोला ये हमारे कल्चर में अनएक्सेप्टेबल है, बट एक्चुअली ऐसा नहीं था कभी भी। अ, ये लॉ ब्रिटिशर्स ने हम, हम, हमारे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डाला था, बट अगर आप इंडिया को ब्रिटिशर्स के पहले देखेंगे तो यहाँ पे होमोसेक्सुअलिटी कभी भी आ, मतलब बुरी नहीं मानी जाती थी। इनफैक्ट आप हमारा वो टेंपल देख लीजिए जो खजुराहो में है, वहाँ पे स्कल्पचर्स हैं। ऑल ओवर इंडिया और भी जगह पे स्कल्पचर्स और पेंटिंग्स है। उसके बाद रिटन स्क्रिप्ट्स है इसके बारे में, काफ़ी पुराने एंशिएंट स्क्रिप्ट्स है। उसके बाद अगर आप महाभारत भी देखोगे तो उसमें जैसे ये था, क्या कहते हैं, शिखंडी, महाभारत में, हाँ शिखंडी, राइट, तो that was like half woman half ये।
हम्म, ठीक है। अनएक्सेप्टेबल बोलने से मतलब आ, ऐसा है कि मतलब लोग जल्दी से उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते, मतलब हाँ।
नहीं नहीं, तो वही मैं एक्चुअली मैसेज ही वो देना चाहती हूँ कि हिस्टोरिकली भी अगर आप देखोगे, महाभारत में देखोगे, जैसे इवन शिव भगवान अर्ध नरेश नटेश्वर, ओके, तो it's like half woman half male, मतलब जैसे हम ट्रांसजेंडर्स को जो बोलते हैं या इंटरसेक्स को जो बोलते हैं, ठीक है, तो ये पहले पूजे जाते थे ये सारी चीज़ें, मतलब यहाँ पे it was absolutely normal.
हाँ, चलिए। हम्म, नरेश्वर, बिल्कुल। hmm, नर नार, हम्म, हम्म, बोलते।
Mughals जब आए तो it was also known story कि मुगलों के जो काफ़ी सारे किंग्स थे, they used to have homosexual relationships, whereas they were kings, they were at the top. तो ऐसा कहीं पे भी कुछ ये नहीं था। फिर जैसे ही ब्रिटिशर्स का आना हुआ तो सेक्शन 377 आया एंड इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन एक्चुअली बहुत क्विकली उन्होंने बनाने बोला कि हम फिफ्टींथ अगस्त 1947 को इंडिया छोड़ के जा रहे हैं, इंडिपेंडेंस मिल रहा है आपको, तो आप जल्दी कॉन्स्टिट्यूशन बनाइए।
बनाए।
तो वो काफ़ी सारी चीज़ें हमने वहीं से बिना सोचे इम्बाइब कर डाली। और उसके बाद फिर आया एक नया जनरेशन। अब वो नए जनरेशन को तो 377 का लॉ पता है, तो उनके हिसाब से जो पुरानी जो हिस्ट्री थी वो वाइप आउट हो गई। सबका ये था कि हाँ नाउ दिस इज़ दिस, कि ये इलीगल है, ये सिन है, ये ऐसा है, ये वैसा है, ठीक है।
कैसा है
तो उसके बाद अभी एक ऐसा है कि अभी सोसाइटी में लोग रहना तो छोड़ नहीं दिए हैं, जितने थे उतने ही हैं आज भी, आगे के जनरेशन में भी आने ही वाले हैं। तो उससे बेटर है कि एक्सेप्टेंस कर लो, क्योंकि पहले जैसे विमेन को पढ़ाई नहीं करने देते थे, वो भी गलत बात थी, ठीक है।
कर बिल्कुल।
उसके उसके बाद में विमेन ऑपरेशन, विमेन कितने ऑप्रेस हुए थे विमेन। उसके बाद ये हुआ कि उनके एजुकेशन के लिए फाइट हुई, विरोध हुआ, पर उस अच्छी चीज़ का भी कितना विरोध हुआ। ऐसे ही ये अच्छी चीज़ का भी विरोध हो रहा है कि ये क्यों हो रहा है, तो विरोध तो होगा।
हम्म।
सती प्रथा बंद करने के लिए भी कितना विरोध हुआ था, जबकि वो तो अच्छी चीज़ थी, वो तो बंद होना ही चाहिए था।
हम्म।
तो ऐसे करते करते आई थिंक अगर और ऐसे लोग सामने आएंगे और पिटिशंस फाइल होंगे तो हम उन लोगों को इम्पेटस देना चाहते हैं कि और आप ए, मतलब दब के जीने से बेटर है कि उनकी सोसाइटी उन्हें एक्सेप्ट करे, जैसे हमारी सोसाइटी ने किया। हमारे पेरेंट्स ने ग्रेसफुली एक्सेप्ट किया, हमारे फ्रेंड्स ने ग्रेसफुली एक्सेप्ट किया, और हमारी आसपास की सोसाइटी अभी भी हमको कॉन्ग्रेचुलेट कर रही है। पूरा इंडिया से प्यार आ रहा है, पूरे इंडिया से ऑलमोस्ट। तो अगर हमें ये मिल सकता है तो आपको भी मिलेगा। Just find that courage within you. खुद को पहले एक्सेप्ट करिए और फिर अपने सोसाइटी को एक्सेप्ट करवाइए।
पहला message to all the parents कि जो बच्चा कम आउट होना चाह रहे हैं उनकी बातें ध्यान से सुनिए, कोई हार्श वर्ड्स यूज़ ना कीजिए, रिसर्च कीजिए इनके ये बन-, मतलब ये L G B T Q community क्या है, अ, कैसा है, लोग, अ, एबनॉर्मल नहीं है, ये बहुत पॉजिटिव है, और ये just, just like any other heterosexual human being, अ, ये होमोसेक्सुअल भी ह्यूमन बीइंग है और ये ह्यूमन राइट्स है। फिर, अ, बच्चे को ये बोलना है कि पहले खुद को एक्सेप्ट करो और फिर जाके बताओ, हिम्मत जुड़ाओ अंदर और पेरेंट्स को बताओ कि समझाओ एटलीस्ट कि जो पेरेंट्स, बहुत लोग कहते हैं ना कि ये लोग क्या कहेंगे, सोसाइटी क्या कहेंगे, और इन सब के बारे में मत सोचो, मैं, मुझे प्यार चाहिए, मुझे एक्सेप्ट करो, वो ही बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो एक एग्जाम्पल ये है कि चलो एक बच्चा आके अपने माँ बाप को बोलता है, पाँच दस मिनट की कन्वर्सेशन है कि बाबा मैं लेस्बियन हूँ या बाबा मैं गे हूँ, तो पाँच दिन, पाँच दस मिनट के पहले जो प्यार और एक्सेप्टेंस थी और था, वो पाँच दस मिनट कन्वर्सेशन के बाद क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि at the end of the day वो उनका ही बच्चा है, तो होना चाहिए।
इसमें क्या होता है अ, बहुत सारे पेरेंट्स ऐसा करते हैं कि अ, वो कन्वर्शन थेरेपी पे जाते हैं अ, फिर अ, ऐसे
बाय द वे जो इलीगल है,
हम्म।
हाँ विच इज़ इलीगल डेफिनेटली फिर कन्वीनियंस मैरिज होता है। कन्वीनियंस मैरिज एज इन एक गे गे है और एक लेस्बियन है वो दोनों मिलके शादी कर लेते हैं।
कर
फिर सोसाइटी के सामने वो हेटेरोसेक्सुअल कपल है बट उसके पीछे उनका एक
जी।
जो उनकी रियल ज़िंदगी है।
अलग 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 ज़िंदगी है।
अलग हाँ।
ये होता है। फिर ये जो मैंने बोला अभी अबाउट दिस कन्वर्सन थेरेपी कि बहुत सारे टॉर्चर्स होती है उसके बाद अल्टीमेटली क्या होता है बच्चा जाके सुसाइड करती है।
मतलब ऐसे होता है कि वहाँ पे मैं एक्चुअली बताना चाहूँगी होता क्या है। उनको शॉक ट्रीटमेंट दी जाती है इलीगली, उनके ऊपर गर्म पानी फेंका जाता है, ठंडा पानी फेंका जाता है, उन्हें बांध के रखते हैं बहुत बहुत दिन बिना खाने पीने के। काफ़ी बार उन्हें रिलीजियस स्क्रिप्चर सुना सुना के सुना सुना के सुना सुना के कहते हैं कि ये गलत है, ये सिन है। उसके बाद आ, उनको लिटरली मतलब कुछ ऐसे भी केसेस हो चुके हैं। और हाँ, ये सब कोई डॉक्टर नहीं करता है, तो let me be very clear, क्योंकि ये एब्सोल्युटली मेडिकली अनएथिकली, मतलब मेडिकली अनएथिकल है। तो आ, ये जब होता है तो कुछ ऐसे भी केसेस सामने आए हैं जिसमें lesbian girls and gay men के साथ रेप्स भी हुए हैं, टू एक्चुअली प्रूव कि you know this is not you, this is what should happen.
This is not natural this is unnatural.
तो उसके बाद वो क्या लिटरली ऑलमोस्ट या तो बहुत मेंटल हेल्थ इश्यूज लेकर बाहर आते हैं, या तो ऐसा हो जाता है लिटरली कि वो हाथ जोड़ के वहाँ पे बोल देते हैं ठीक है मैं कन्वर्ट हो गया हूँ, मुझे जाने दो, और वो बाहर आते हैं और सुसाइड कर लेते हैं। तो ये बहुत दुख भरी स्टोरी है। एंड थर्डली ऐसा भी होता है कि जब फोर्सफुल मैरिजेस होती है ना कि नहीं नहीं तू कर ले तू ठीक हो जाएगी, ये तो डिजीज़ है वो क्योर हो जाएगा, ठीक है।
तो हाँ।
ये जब होता है तो अल्टीमेटली वो लड़की भी खुश नहीं है जिससे उसने शादी की, वो इंसान भी कैसे खुश रहेगा।
बिल्कुल।
अगर उस वेडलॉक से बच्चा हो गया वो भी कैसे खुश रहेगा। और उनके आजू बाजू के जो फैमिली मेम्बर्स हैं, जैसे कि उनके पेरेंट्स हो गए, सिबलिंग्स हो गए, फ्रेंड्स हो गए, वो भी खुश नहीं रहेंगे।
पेरेंट्स हो गए। हम्म।
Ultimately this issue is a social problem, it's not a community problem. ये पूरा सोशल प्रॉब्लम है और हर किसी को इस चीज़ से तकलीफ हो रही है। उससे बेटर है कि अगर ये लीगलाइज हो जाएगा तो ये इशू किसी के साथ नहीं होगा। हर कोई खुशी से एक दूसरे से शादी कर सकता है, हेट्रोसेक्सुअल हो, होमोसेक्सुअल हो, ट्रांसजेंडर हो, इंटरसेक्स हो, क्वियर हो, जो भी हो।
बिल्कुल।
और जैसे सोसाइटी में ये भी बहुत बात उछलती है कि जैसे दो लड़कियां सपोज शादी कर लेंगी तो फैमिली नेम कैसे कैरी होगा, एक जनरेशन कैसे आगे बढ़ेगी। तो जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे तरीके बच्चे करने के, वो तो मैं ऑलरेडी क्लियर कर चुकी हूँ।
लेकिन if they talk about family name और वगैरह वगैरह, अगर आपको पहले याद होगा कि डाउरी जो इतना प्रीडोमिनेंट था हमारे सोसाइटी में, वो भी इसी रीज़न से होता था कि लड़की की पढ़ाई कम रहती थी तो लड़की कमा नहीं सकती, तो उसे अभी शादी करके ब्याह करके भेज रहे तो एटलीस्ट ब्याह के बाद उसके साथ कुछ गलत ना हो और उसका, उसकी फैमिली भी उसको खुश रखे करके हस्बैंड की फैमिली को भर भर के डाउरी मिलती थी। फिर उसको बंद करने में आया, ऑल्दो अभी भी चलती है बहुत सारे जगह पे, लड़की एजुकेटेड भी हो तो भी चलती है, लेकिन ये सब होता है।
चल।
तो ये तभी होता है क्योंकि अल्टीमेटली जो फैमिली नेम है वो एक आदमी का कंटिन्यू करने में आता है, who is the husband. Female को अपना फैमिली नेम कंटिन्यू करने नहीं मिलता है। और इसी रीज़न से जो अग्नि जब देते हैं ना, तो अग्नि भी लड़का ही जाके देता है।
बिल्कुल लड़का हाँ।
फीमेल फिटिसाइड्स मतलब फीमेल बच्चों की भ्रूण हत्या जो होती थी, होती है अभी भी काफ़ी हद तक, वो इसीलिए है क्योंकि अगेन फीमेल नाम कैरी फॉरवर्ड नहीं कर सकती, उसकी वजह से डाउरी देनी पड़ती है, उसकी वजह से वो हमारे हमको अग्नि नहीं दे सकती, मतलब बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, वो एक लड़का ही कर सकता है क्योंकि रोल ही, जेंडर रोल ही ऐसा बना दिया है,
है अभी। वंश आगे बढ़ने के लिए लड़का ही चाहिए। बहुत ऐसे सं, बहुत ही हाँ।
लड़का ही चाहिए एग्जैक्टली। तो अल्टीमेटली अब क्या है कि जैसे मैं तो मेरा ही सरनेम कैरी कर रही हूँ, मैं आगे वही सरनेम को कंटिन्यू कर सकती हूँ। और आजकल अगर आपने देखा है तो हर लड़की ऑलमोस्ट अपने शादी के बाद अपना सरनेम कंटिन्यू कर रही है।
कर रही है।
अब भले ही अभी उसकी चॉइस है कि उसको अपने हस्बैंड की फैमिली का सरनेम लगाना या नहीं लगाना, लेकिन अपना तो सरनेम वो कंटिन्यू करती है और आगे उनके बच्चे भी कर रहे हैं। तो ये हर सोसाइटी में हो सकता है और ये बस ये चेंज आना ज़रूरी है, दैट्स ऑल. और एक ये प्लेटफॉर्म को हम यूज़ करना चाहेंगे एक सोशल मैसेज देने के लिए कि हम जैसे कुछ लोग बात कर रहे हैं कि पब्लिकली आउट होने की क्या ज़रूरत थी, तो वो इसीलिए क्योंकि अवेयरनेस अगर नहीं फैलेगी तो फिर ये पब्लिक आउटिंग का कोई मतलब ही नहीं था। तो हम पब्लिक अवेयरनेस के लिए ये बेसिकली कर रहे हैं। तो अब ऐसा है कि इसके थ्रू ही हम ये चाहेंगे कि हम एक actually we are opening up a fund raising page. अभी फंड रेजिंग पेज हम क्यों खोल रहे हैं? अब जैसे हम दोनों तो प्रिविलेज्ड फैमिलीज से आते हैं, एजुकेटेड फैमिलीज से आते हैं, रिच फैमिलीज से आते हैं, तो शायद लोग ये भी कह रहे हैं कि इनके लिए ईजी था सोशल एक्सेप्टेंस, वो इस रीज़न से शायद होगा भी, मे बी।
बिल्कुल।
लेकिन वही जो अनफॉर्चुनेट लोग हैं जो इतने रिच फैमिली से नहीं है, पुअर फैमिली से हैं, जो जिनकी पढ़ाई नहीं हो सकी या शायद अपने ओरिएंटेशन की वजह से उन्हें पहले ही घर से निकाल दिया गया रिच होने के बावजूद, और उसकी वजह से अपनी पढ़ाई कंप्लीट नहीं कर पाए, अपना करियर नहीं बना पाए। अब हम जैसे फाइनेंशियली स्टेबल है शायद वो नहीं है, तो उनके लिए हम फंड रेजिंग इसलिए करना चाहेंगे ताकि हम ये चीज़, ये फंड्स को इस चीज़ के लिए यूज़ कर सके कि हम उन्हें एजुकेशन दे सके, हम उन्हें करियर बनाने का मौका दे ताकि वो अपने पैरों पे खड़े हो सके, फाइनेंशियली स्टेबल हो सके और अपने पार्टनर के साथ एक अच्छी ज़िंदगी जी सके
बहुत बहुत धन्यवाद आप यहाँ आए और इस तरह के मतलब जो सिविल यूनियन हो रहा है उसके बारे में समाज को एक अच्छा संदेश दिया ताकि जागरूकता ये समाज में आए और ऐसी सिविल यूनियन को जो है मान्यता मिले। समाज में खुलकर वो हाँ।
और सिविल यूनियन एक मैरिज बन जाए।
हाँ बिल्कुल।
तो बहुत बहुत धन्यवाद और आपको बधाई रिंग
Thank you.
Thank you so much.
सेरेमनी जल्दी आप सिविल यूनियन में मतलब बनने जा रहे हो, अभी शादी तो उसे बोल नहीं सकते। तो आज की खास मुलाकात में वक्त चला यही रुकने का। देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।